तो सुना आपने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का बयान लोकसभा में। सीधे आपको लेकर चल रहे हैं हमारे सहयोगी हिमांशु मिश्रा हमारे साथ लाइव आ गए हैं दिल्ली से इसी पर और बात करने के लिए। हिमांशु मिश्रा, लोकसभा में रक्षा मंत्री का यह बयान, विपक्ष कितना संतुष्ट होगा इससे?
देखिए, बिल्कुल रक्षा मंत्री ने जो है वो बयान तो दे दिया है, लेकिन विपक्ष की ये मांग थी कि इस पर 193 के तहत जो है वो चर्चा होनी चाहिए और पूरी तरीके से सरकार को इस पर जवाब देना चाहिए। लेकिन सरकार की तरफ से ये पहल की गई कि रक्षा मंत्री जो है वो एलएसी पे जो कुछ हुआ है और सीमा पर जिस तरीके की चीज़ें घट रही हैं उसको लेकर उन्होंने पूरा बयान दिया और उन्होंने कहा है कि सीमा पर चीन को जिस तरीके से जवाब दिया जाना चाहिए था वो जवाब दिया है और भारतीय सेना ने जो है चीनी सेना को बहुत नुकसान भी पहुंचाया है और जहां संयम बरतने की जरूरत थी वहां संयम बरता है और जहां शौर्य दिखाना था वहां पर भारतीय सेना ने जो है वो शौर्य भी दिखाया और इस वक्त जो है भारतीय सेना का मनोबल जो है वो बहुत हाई है। और उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरीके से सीमावर्ती क्षेत्रों के अंदर आ, सर, जो है डेवलपमेंट किया जा रहा है, सड़कें बनाई जा रही हैं, उसका फायदा जो है इस वक्त में मिला है और आगे भी सरकार का ये प्रोजेक्ट डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट जो है वो चलते रहेंगे। भारत की तरफ के रक्षा मंत्री ने ये साफ कह दिया है कि भारत जो है सीमावर्ती क्षेत्रों के अंदर जो भी समस्याएं हैं पड़ोसी देशों के साथ उसको शांतिपूर्वक जो है वो सुलझाना चाहता है, लेकिन अगर कोई किसी तरीके के साथ जो है भारतीय सेना को छेड़छाड़ करता है उसका जवाब जो है वो जरूर दिया जाता है और भारतीय सेना जो है शौर्य दिखाने में पीछे नहीं है। रोहित।
बिल्कुल वापस आते हैं हिमांशु आपके पास, सीधे लेह लिए चलते हैं। हमारे सहयोगी श्वेता सिंह इस वक्त हमारे साथ लेह से लाइव आ गई हैं। कई दिन की सोशल मीडिया पर चली बयानबाजी के बाद आज संसद सत्र के दूसरे दिन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जो सदन में बोले हैं, श्वेता, उसकी गूंज लेह तक सुनाई दे रही है कि नहीं?
जी, सुनाई दे रही है और यही की वस्तुस्थिति है रोहित, जिसके बारे में उन्होंने आज संसद के जरिए पूरे देश को ही नहीं China को भी एक संकेत देने का प्रयास किया है। क्योंकि अगर पूरे बयान को हम देख लें उनके जिस तरीके से उनका संबोधन रहा है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ उन्होंने इन्फॉर्म किया, ऐसा नहीं है कि सिर्फ उन्होंने जानकारी दी है, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने बता दिया है कि ये तो संधि थी, इस साल में ये हुआ, इस साल में इस तरह से चीन ने उल्लंघन किया, लेकिन आज की तारीख में करेगा तो मुंह की खाएगा। जहां जहां पर चीनी अतिक्रमण की कोशिश हुई है, जहां जहां पर चीन अपनी साइड एलएसी में अपनी अपने ढांचों को मजबूत करके बैठा हुआ है, उन इलाकों के बारे में खास तौर से उन्होंने कहा है। ऐसा नहीं है कि उन्होंने नहीं नकारा है कि तनाव नहीं है, बिल्कुल स्थिति सही है, लेकिन उन्होंने कहा कि कोशिश हो रही है। तो लद्दाख में जो हमारे सैनिक तैनात हैं वो भी जानना यही चाहते हैं रोहित कि कोशिशें कहां तक पहुंची हैं। देखिए, वो तो आदेश का पालन कर रहे हैं, वो तो आदेश आप उनसे कह दीजिएगा, वो कड़कड़ाती ठंड, अभी तो यहाँ पर ठंड की ठीक से शुरुआत भी नहीं हुई है और फिर भी आप बर्फीली चोटियां देख लेंगे, लेकिन जिस ठंड के यहाँ पर शुरुआत होगी उससे डर चीन ज्यादा रहा है, क्योंकि भारत वैसी चोटियों पर पहले से काबिज रहा है। लेकिन सैनिकों को जानना है कि अगर हमारे रक्षा मंत्री चीन के रक्षा मंत्री से मिल रहे हैं तो वहां क्या बातचीत हो रही है। राजनाथ सिंह का यह कहना कि शांति हम चाहते हैं, लेकिन अगर सामने वाला नहीं चाहता है तो उसके लिए हम तैयार हैं, ये बहुत बड़े मायने रखता है।
बिल्कुल, लेकिन बड़ी बात यह है कि चीन के साथ जो स्टैंड ऑफ चल रहा है श्वेता, उसमें भारत चीन को तो लगातार कड़े मैसेज देता रहा, बॉर्डर से ज्यादा तनाव यहां सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच में कई बार दिखाई देने लगता है। क्या सरकार आज के इस बयान से विपक्ष को संतुष्ट कर पाने में, समझा पाने में आपको लगता है कामयाब होगी?
बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं उन्हें संतुष्ट करने में कामयाब होगी, क्योंकि विपक्ष को सवाल ये उठाने चाहिए कि हमारी जो तैयारी है, हमने जिन सैनिकों को यहाँ पर भेजा है उनके लिए लॉजिस्टिक्स का इंतजाम किस तरीके से किया गया है। ये सवाल नहीं उठाए जाते हैं सामने से। सामने से आप सीधे बात कर लेते हैं कि कितना अंदर घुस गए, जो कि बहुत खराब है हमारे सैनिकों के मोराल के लिए, जो कि ज्यादा मजबूत पोजिशंस में बैठे हुए हैं रोहित। और मुझे लगता है कि भारत की नहीं सुननी है तो कम से कम वो चीन की सुन लें, जो कह रहा है कि भारत आ गया, भारत हमारे पास आ गया, भारत हम पर अत्याचार कर रहा है, भारत ऊंचाई की स्थितियों में बैठ गया है। तो ये सारी चीजें सुनकर समझकर कम से कम मुझे लगता है कि ऐसे समय में जब गतिरोध लगातार जारी है, बिल्कुल भी भारत में राजनीति इस पर नहीं होनी चाहिए, लेकिन अफसोस इस पर राजनीति होगी। मेरे हिसाब से सवाल ये पूछे जाने चाहिए कि हमारे सैनिकों का सपोर्ट सिस्टम किस तरह का है, किस तरीके से हमारे सैनिकों के लिए व्यवस्था की गई है जो माइनस तीस चालीस में तैनात रहेंगे यहाँ सत्रह से बीस हजार फीट की ऊंचाई पर, उनके हित के सवाल उठने चाहिए, न कि ये कि चीन कितना घुस गया है, क्योंकि हम ज्यादा बेहतर स्थिति में हैं। जो ऊंचाई की चोटियां हैं उन सब पर हिंदुस्तान ने अपना नियंत्रण रखा है। जिन जगहों पर चीन अपनी निगाहें लगाकर बैठा था कि हम वहां पर पहुंच जाएं और ऊपर से हम और आगे पहुंचने की कोशिश करें, भारत की सीमा हासिल करने की कोशिश करें, भारत के जवान इतने कमजोर नहीं है कि अपना एक इंच या एक मिलीमीटर जमीन भी अपने किसी दुश्मन को दे दें। रोहित।
बिल्कुल श्वेता, और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के बयान में इस बात की झलक दिखाई भी दी, महसूस भी की गई, क्योंकि उन्होंने कहा कि भारतीय जवान पूरी तरह से तैयार हैं, हम शांति से मामला समझाना चाहते हैं, लेकिन अगर कोई परिस्थिति इससे इतर होती है तो उसके लिए भी हम तैयार हैं। एक बार रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के बयान का हिस्सा अपने दर्शकों को फिर से सुनवाते हैं। हिमांशु मिश्रा भी हमारे साथ आ गए, उनके पास भी चलेंगे। पहले कुछ हिस्सा राजनाथ सिंह के बयान का फिर से सुनिए।
और कड़ाई से पालन करना चाहिए। सेकंड, किसी भी पक्ष को अपनी तरफ से यथास्थिति का उल्लंघन करने का प्रयास नहीं करना चाहिए। और थर्ड, दोनों पक्षों के बीच सभी समझौतों और अंडरस्टैंडिंग्स का पूर्णतया पालन होना चाहिए।
चाइनीज साइड की यह पोजीशन है कि स्थिति को एक जिम्मेदार ढंग से हैंडल किया जाना चाहिए और द्विपक्षीय समझौतों एवं प्रोटोकॉल के अनुसार शांति एवं सद्भाव सुनिश्चित किया जाए। कि अभी तक इंडिया China के बॉर्डर एरियाज में commonly delineated line of action line of actual control नहीं है और एलएसी को लेकर दोनों का परसेप्शन अलग अलग है। इसलिए पीस और ट्रैंक्विलिटी बहाल रखने के लिए दोनों देशों के बीच कई तरह के एग्रीमेंट्स और प्रोटोकॉल्स भी हैं। इन समझौतों के तहत दोनों देशों ने यह माना है कि एलएसी पर पीस और ट्रैंक्विलिटी बहाल रखी जाएगी, जिस पर एलएसी की अपनी अपनी रेस्पेक्टिव पोजीशंस और बाउंड्री क्वेश्चन का कोई असर नहीं माना जाएगा। इस आधार पर वर्ष 1988 के बाद से दोनों देशों के बाइलेटरल रिलेशंस में काफी विकास हुआ था। भारत का मानना है कि बाइलेटरल रिलेशंस को विकसित किया जा सकता है तथा साथ ही साथ बाउंड्री मुद्दे के समाधान के बारे में भी चर्चा की जा सकती है, परंतु एलएसी पर पीस और ट्रैंक्विलिटी में किसी भी प्रकार की गंभीर स्थिति का बाइलेटरल रिलेशंस पर निश्चित रूप से असर पड़ेगा। अध्यक्ष महोदय, वर्ष 1993 और 1996 के समझौते में इस बात का जिक्र है कि एलएसी के पास दोनों देश अपनी सेनाओं की संख्या कम से कम रखेंगे। समझौते में यह भी है कि जब तक बाउंड्री इश्यूज का पूर्ण समाधान नहीं होता है तब तक एलएसी को स्ट्रिक्टली रेस्पेक्ट और एडहेयर किया जाएगा और उसका उल्लंघन किसी भी सूरत में नहीं किया जाएगा। इन समझौतों में भारत व China एलएसी के क्लैरिफिकेशन द्वारा एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग पर पहुंचने के लिए भी कमिटेड हुए थे। अध्यक्ष महोदय, जैसा कि सभी सम्मानित सदस्यों को जानकारी है कि बीते समय में भी चीन के साथ हमारे बॉर्डर एरियाज में लंबे स्टैंड ऑफ्स की स्थिति यह कई बार बनी है, जिसका शांतिपूर्ण तरीके से समाधान भी किया गया था। हालांकि इस वर्ष की स्थिति, चाहे वो ट्रूप्स की स्केल ऑफ इन्वॉल्वमेंट हो या फ्रिक्शन पॉइंट्स की संख्या हो, वह पहले से बहुत अलग है। फिर भी हम मौजूदा स्थिति के शांतिपूर्ण समाधान के लिए पूरी तरह से कमिटेड हैं। इसके साथ साथ मैं सदन को आश्वस्त करना चाहता हूं कि हम सभी परिस्थितियों से निपटने के लिए भी तैयार हैं। अध्यक्ष महोदय, इस सदन की एक गौरवशाली परंपरा रही है। दोहराना चाहता हूं अध्यक्ष महोदय कि सदन की एक गौरवशाली परंपरा रही है कि जब भी देश के समक्ष कोई बड़ी चुनौती आई है तो इस सदन ने भारतीय सेनाओं की दृढ़ता और संकल्प के प्रति पूरी अपनी एकता और भरोसा दिखाया है।
तो चीन की मंशा एलएसी में बदलाव की है, लेकिन भारत ने उसके मंसूबों को लगातार नाकामयाब किया है। गलवान की घटना का जिक्र भी रक्षा मंत्री ने किया और बताया कि भारत ने चीन को मुंह तोड़ जवाब दिया, चीन को भारी नुकसान उठाना पड़ा। श्वेता सिंह लेह में हमारे साथ हैं, हिमांशु मिश्रा इस वक्त दिल्ली से हमारे साथ हैं, जो संसद की गतिविधि पर लगातार नजर रखे हुए हैं। हिमांशु मिश्रा, ये बयान, ये मैसेज विपक्ष के लिए था या चीन के लिए था?
आ, मुझे लगता है कि रोहित ये मैसेज दोनों के लिए था, विपक्ष के लिए भी था और आ, चीन के लिए भी था। चीन के लिए ये साफ कर दिया गया है कि जिस भाषा में वो बात करना चाहते हैं भारत उस भाषा में बात करने के लिए तैयार है। विपक्ष को ये साफ तौर पर कह दिया गया है कि भारतीय सेनाओं ने मुंह तोड़ जवाब दिया है। जब चीनी सेना ने भारतीय सीमा के अंदर घुसपैठ करने की कोशिश की है तो चीनी सेना को बहुत नुकसान उठाना पड़ा है। ये बात रक्षा मंत्री ने स्पष्ट कर दिया। उन्होंने ये भी कहा है कि भारत के सैनिकों ने जो है वो अपना शौर्य दिखाया है और संयम का परिचय भी दिया है।
जी।
उन्होंने विपक्ष को ये सीधा सीधा जवाब दे दिया कि आप भारतीय सेना के साथ साथ खड़े होइए। और जो बात अभी श्वेता भी कह रही थी कि ये वक्त वो है कि जब भारतीय सेना का मनोबल बढ़ाना होगा, क्योंकि चीन के साथ जिस जहां पर लड़ाई की संभावनाएं नजर आ रही हैं, जहां जिस तरीके से ये कह सकते हैं कि दोनों के बीच में टकराव की स्थिति समय समय पर उत्पन्न होती है, उस वहां पर जो है सेना ने मोर्चा संभाला हुआ है चीन के खिलाफ। और ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है कि भारतीय सेना ने चीन को एक बार भी जो है घुसपैठ नहीं करने दिया और बल्कि मुंह तोड़ जवाब दिया और चीनी सेना को नुकसान भी किया। तो सबसे बड़ी बात यह है कि विपक्ष को जवाब भी दे दिया और विपक्ष जो चर्चा चाहता है उनके सवालों के से पहले ही उनका जवाब देकर उनको ये कह दिया गया है कि आप अब शांत रहिए, देखिए कि भारतीय सेना किस तरीके से जो है वो मोर्चे पर खड़ी हुई है।
ठीक है, ठीक, वापस आते हैं हिमांशु आपके पास। श्वेता सिंह, लेकिन विपक्ष जो लगातार आरोप लगाता रहा वो ये था कि चीनी सैनिक भारतीय सीमा में घुस आए हैं, भारतीय इलाके का एक बड़ा हिस्सा चीन ने कब्जा लिया है। क्या इन सवालों का जवाब रक्षा मंत्री के बयान में मिला?
देखिए रोहित, इन सवालों का जवाब दरअसल पहले देने की कोशिश की गई थी, हालांकि तब सदन नहीं था, पार्लियामेंट सेशन में नहीं रहा है जब से ये टकराव रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी तरफ से भले ही वर्चुअली सब सभी नेताओं से मिलकर एक तरह से बताने की कोशिश की थी, लेकिन उसके बावजूद वो आरोप तो बरकरार रहे थे। तो अभी जब वो स्थिति ही नहीं है तो उसका जवाब उन्हें क्या देना है? इससे पहले भारत की तरफ से आधिकारिक तौर पर बार बार ये कहा गया कि चीनी सैनिकों ने एक इंच भूमि का अतिक्रमण नहीं किया है हिंदुस्तान में। आज की तारीख में अगर फिर उन्हीं सवालों का जवाब देना पड़ जाए तो मुझे लगता है कि सेना के मनोबल के साथ ये न्याय नहीं होगा, जो इतनी मुश्किल, इतनी विषम परिस्थितियों में यहां पर तैनात हैं। आज विपक्ष को भी यह समझना होगा कि हमारे सैनिक तैनात हैं, ज्यादा मजबूत स्थिति में तैनात हैं। विपक्ष को सिर्फ जिस सवाल का जवाब नहीं मिला, मुझे लगता है जिस पर रक्षा मंत्री ने भी कह दिया कि कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो ऑपरेशनल होती हैं जिसके बारे में आप साझा नहीं कर सकते हैं और सदन मुमकिन है कि इस चीज को समझे। लेकिन क्या जिस कॉन्फ्लिक्ट की हम बात करते हैं, जिसे लेकर यह भी बात हो जाती है कि हो सकता है युद्ध ना हो लेकिन लिमिटेड कॉन्फ्लिक्ट हो जाए, क्या ऐसी स्थिति आएगी या फिर भारत सरकार पूरी तरीके से तैयार है कि हम ऐसी किसी भी परिस्थिति को टालने में कामयाब रहेंगे। अव्वल ये चीज और दूसरी ये चीज, हालांकि उन्होंने कहा कि जिन चीजों की जरूरत होगी उन्हें सैनिकों को उस तरह की परिस्थितियों में उस तरह की चीजों का इंतजाम कर दिया गया है। मुझे लगता है सैनिकों के साथ खड़ा रहने का सबसे अच्छा तरीका विपक्ष की तरफ से यही होगा और अगर उसे सरकार को घेरना भी है तो इस मुद्दे पर घेरे रोहित कि आप किस तरह का लॉजिस्टिकल सपोर्ट उन सबको दे रहे हैं। रोहित।
ठीक श्वेता, लेकिन जो चीन आज तक के कार्टून सो सॉरी से चिढ़ जाता है, बिदक जाता है और उसका अखबार ग्लोबल टाइम्स बाकायदे धमकी के स्वर में लिखता है, उस चीन को यह बात कैसे हजम होगी जब देश के रक्षा मंत्री संसद में खड़े होकर कहें कि चीन ने कई बार कोशिशें की कि एलएसी के इलाके में वो घुसपैठ कर ले वेस्टर्न सेक्टर में, जिसमें कोंकाला, गोगरा और north bank of Pangong lake शामिल हैं, जिनको भारत ने समय रहते पकड़ लिया और उनको मुंह तोड़ जवाब देते हुए वापस खदेड़ दिया। यह कहां हजम होगा चीन को?
नहीं, चीन को तो बिल्कुल हजम नहीं होगा, लेकिन देखिए चीन को कब से बातें हजम नहीं हो रही हैं। जब पिछले साल 5 अगस्त को जब गृह मंत्री अमित शाह ने सबसे पहले ये कह दिया था कि जब 370 को हटाते हुए उन्होंने कहा था कि अक्साई चीन हमारा हिस्सा है, अक्साई चीन तो हम लेकर रहेंगे, ये चीज सबसे पहले उन्हें चुभी थी। दूसरी चीज जो चीन को चुभ गई रोहित, वो ये था कि भारतीय सेना की वीरता तो कभी कम नहीं रही, लेकिन हाँ कुछ नीतियों की वजह से पुराने समझौतों की याद दिलाते हुए ये कह दिया जाता था कि चीन के कुछ अतिक्रमण को अलग तरीके से डील करना है। इस बार आक्रामक है भारतीय सेना, ये चीज नहीं हजम होती है चीन को। तो वो तो पहले ही से परेशान है, वो तो पहले ही से त्रस्त है कि क्यों भारत की तरफ से किसी तरह से जब उसकी तरफ से कहा भी जाता है कि आप थोड़ा सा झुकिए, दूसरे शब्दों से ये झुकाने के लिए जो उसके प्रेशर टैक्टिक्स होते हैं उन सब के जरिए, और भारत झुकता नहीं है, भारत आक्रामक रहता है। और यहां पर भारतीय सेना जिस तरीके से डटी है, जिस तरह से उसने अपनी एक, एक रणनीतिक प्लानिंग की है रोहित, उसने बिल्कुल चीन को चारों खाने चित्त कर दिया है। वो इसीलिए इतना तरस रहा है। राजनाथ सिंह से कितनी बार उसने रिक्वेस्ट किया कि रक्षा मंत्री हमारे आपसे मिलना चाहते हैं, सबसे उच्च, उच्च स्तर की बैठक अभी उन्हीं दो के बीच हुई है, तो कितनी बार उसे रिक्वेस्ट करना पड़ा जब वो बैठक फाइनली हुई। तो इसीलिए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जब उस बैठक में भी शामिल थे रोहित, हमने देखा था किस तरह से बातचीत हुई थी दोनों पक्षों के बीच। राजनाथ सिंह एक पल के लिए भी ऐसे नहीं नजर आए थे कि वो किसी भी तरह से ये समझ रहे हो कि चीन चढ़ जाएगा और हम बिल्कुल उसके नीचे दब जाएंगे कि हम तो आपसे डरते हैं, आप जो कहिएगा हम करेंगे। ऐसी स्थिति में बिल्कुल नहीं हिंदुस्तान कभी रहा है।
जी
तो राजनाथ सिंह से मुलाकात में पहले ही उन्हें समझ में आ चुका है और अब संसद में जो था वो तो उसका बस एक सार्वजनिक उद्घोष था रोहित।
ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया श्वेता सिंह और बहुत बहुत शुक्रिया हिमांशु मिश्रा दिल्ली से आपका आने के लिए। लेह और दिल्ली दोनों जगह से हमारे सहयोगी संवाददाता जानकारी दे रहे थे और बता रहे थे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के चीन को लेकर और एलएसी की परिस्थिति को लेकर संसद में दिए गए इस बयान के मायने क्या हैं। एक छोटा सा ब्रेक हम यहां पर ले।